हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा वैसन्मुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकोला में हमारा हॉस्पिटल है यहां दो हॉस्पिटल हमारे है जहां मनोरून तथा वैसनी लोगों को रिश्यदारों के साथ में वरती कर है विसन्मुक्त भारत और सबके लिए मानसी स्वास्ते है हमारा मेशन है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ एक पेशेंट का फोटो बताने वाला हूँ उसका वीडियो बताने वाला हूँ कि वो पहले कैसा था मतलब मानसीग बीमारी होते तो होता क्या है और उसके अंदर विश्वास था लोग बोलते थे यह बहर का क्या हुआ है भूध पली थे, उसने करणी किया हुआ है उसके पीछे को भूध पिचाश्च्य लगा हुआ है और उसके लिए उसका बहर ही इलाज करते थे उसके आंट में जो कुछ घुचा हुआ है उसको बाहर निकालते थे, उसमें पेशन्ट को मार्पीट करते थे, मारते थे, उसके आखों में निम्बू डालते थे और बान के रखते थे, मतलब बहुत साला कुछ करते थे कि जिसके वज़े से वो जो भूत पलीथ है वो निकल जाएंगा उसके बदन में से, एक्चुली अभी ये साइंस से मालू हुआ है कि जो पेशन्ट एक्साइट होता है, वाइलन्ट होता है, पांच-पांच ददद लोगों को कंट्रोल में नहीं आता है, उसका केमिकल लोचा होता है और केमिकल लोचा मेरा मतलब कहने का यह है कि केमिकल इंबैलन्स होता है, डोपामिन जो है, जो एक केमिकल ले ब्रेन में, जेरो ट्रांसमेटर है, उसकी लेवल बहुत हाई हो जाती है, ऐसा एक सेंटिफिक हाईपोथीसिस है, उसको डोपामिनरजिक हाईपोथीसिस ऐसा बोलते है, कि जिसके वज़े से मतलब तोड़ फोड़ करना, मार्कीट करना उसकी सुना नहीं तो मतलब किसके भी आंग पर जाना या ऐसा कुछ है, मतलब किसके पर शक करना नीन नहीं आना, ऐसा कफी सारा हो जाता है और फिर उसमें patient control नहीं होता है लोग परेशान हो जाते हैं अभी मैं आपको जो पेशेंट बताने वाला हूँ ये देखिए वो पेशेंट अभी ये पेशेंट लोगों ने बान के लाया इसके पहले इनका ये पेशेंट का इलाज काफी जगह किया हुआ है उसको शॉक ट्रीटमेंट दिया हुआ है उसको दवाई दी मगर ठीक ने तो उसके घर के लोग बहुत तंग आगे थे कि अभी इसको कंट्रोल कैसे करना है उसको हमने उसका मतलब इलाज किया कभी सरी दवाईया दिया अभी ऐसा कुछ भी नहीं है ये बाहर का क्या हुआ है भूद घुसा हुआ है या बाहर का कोई मतलब विच्क्राफ्ट है या पिशा अच्य है गुसाव ऐसा कुछ भी नहीं हो तो लोग मानते रहते हैं बहुत बाहर का करने का है वर हमने उसको दवाई दिया गुलिया इंजेक्शन दिये और दो दिन में ही वो काफी क्वाइट हो या देखो भी ऐसा है कि जो डोपामीन को कम करने वाली या डोपामी गेंस्ट जो काम करती है वो दवाई देने के बाद में कितने कम समय में पेशन अच्छा हो जाता है इसका मतलब वो जो बता है कि डोपामीन दरजिक हाईपोथिसिस जो डोपामीन हाईपोथिसिस वो कितना सही है adata क्ले देखा जाएट कूझे हम दवाई या बोधे जिससे इंजक्शन देते हैं या दो इंजक्शन और उससे पेशन काफी सारा क्वाइट हो जाता है रिलाक्स हो जाता है अब देखें वही पेशन का भी मैं आपको पिक्चर बताता हूँ वही पेशन अभी हमारे यहां एडमीट भी है और वह भी साल भर तक कम से कम इसको दवाइज जैना जरूँ थाकि वो जो केमीकल लोच है जो kemical imbalance है वो ठीक हो जाएगा और वो इंबालनस ठीक होता है तो उसका जिवन वह ठीक तरसे उसका जिवन जी सकेगा होता कैम आई कि लोगण है यह लोग फिर बाहर उसकी बंद कर दालते है, बंद करने के बाद में वो जो chemical imbalance है फिर से chemical imbalance तैयर हो जाता है, जो पहले था और जो अच्छा हुआ था, और फिर उसको attack आता है, तो मेरा सब्सक्राइब यह कहना है कि जब आप दवाई लेते हो, तो उनको दवाई कम से कम एक साल तक अर्था तो, वो जो बिमारी है वो देखके, दवाई दना जरूरी है ताकि यह जो violence है, और violent behavior psychotic behavior है, यह एकदम ठीक हो जाएगा, और patient अच्छा उसका जीवन जी सकेगा तो यह काफी परेशानियां लोगों में होंगी मैं तो बोलता हूँ, mental hospitals में कितने सारे ऐसे patient होंगे कि जो admitted है, जिनको लोग घर ले जाना ने साहथ है ऐसे काफी सारे लोग तो हमारे जेलों में बंद है कि जोनोंने लोगों के पर attack किया था, violent attack शक था उनको, मगर उनोंने, मतलब उनको इसलिए गिरभदार किया गया, उनके उपर इसलिए police complaint हो गई, कि इननने मतलब लोगों के पर attack किया, लोगों को मारा, मतलब actually अब देखा जाए, हो सकता है कि उनको कुछ बानिसिक बीमारी होगा मगर यदि जेल में जितने भी लोग बंदी है मतलब psychiatric, उनका assessment किया जाए, काफी सारे उसमें से ऐसे लोग निकलेंगे कि जो बीमारी की वज़े से violent हो गए थे, बीमारी की वज़े से या शक्त था इसलिए लोगों के उपर attack किया, शक्त था इसलिए उन अंसिक बीमारी होती है और वो अच्छा हो सकता है पेशेंट तो आपको वीडियो अच्छा लागा तो जरूर सब्सक्राइब करो लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करने के बाद में वहाँ घंटी आएगी उसके उपर भी प्रेस करो ताकि मेरी काफी सारी वीडियो जो मैं डालते रहता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आजाएगी आपको जो भी और कोई वीडियो चाहते होंगे आप तो जरूर डिस्क्रिप्शन में या आपके सजेशन बॉक्स में आप डालो कि आपको कौन सा वीडियो इसके बाद में चाहिए मैं जरूर वो वीडियो पुब्लिच करने की कोशिश करोंगा So thank you very much